नवश्कार दोस्तों मैं विस्वजीत स्वागत करता हूं आप सभी कहा हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों देख सकते हैं अभी हमारे घर में प्रोग्राम है सतेसा का जिस कारण से हम लोग इस नदी में आई हुए है दिखते हैं पूरा नदी तो एक्षले में हुआ क्य कोड़ना है 27 कुवा तो से ऐसा अगर आपके घर में होता है तो इस तरह कुछ विवस्ता है नदी के सामने चुटा सा कुवा कोड़ लीजिए यह एक तरह कुवा है और पानी यहां से निकाल सकते हैं आराम से तो मुझे एक टास्क दिया जा रहा है 27 से जाता होगे तकिन त चार पांच छे साथ नौद्द से गया रहा बारा तिरह चौदा पंद्रह सुरह सत्रह तरह नीज बीसे किस बाइस चुबित पचीश अटाइस तो कुल मिलाकर मेरे आंकड़ कोने सार अटाइस हो रहे हैं तो खैर अभी मैं जा रहा हूं इस नदी में थ्रोड़ा सा नहाने के लिए क्योंकि नहाने कुछ टाइम नहीं मिला था तो चलिए है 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 इस वीडियो के मात्यम से मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि अगर आपके घर में साथ ऐसा पूजा हो रहा है ऐसा छत्र पड़ा है आपकी बच्चे के उपर कि उतके उपर सतैसा को जो ग्रहन है उन्हें अच्छत्र है उसको कटवाना पड़ेगा हटाना पड़ेगा तो उस इस्तिति में घर में बहुत सारे उकेजन और फंक्सन के जो माहल बन जाता है उसमें बहुत कुछ करना पड़ता है इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को बताऊंगा कि कैसे आप उन सब चीज को कर सकते हैं जिससे आपको इस पुझा को कराने में घर में आसाने होगा वीडियो पूरा डीटेल में होगा पुरे मिस्तार्स होगा इस वीडियो में आपको उसर बताने बाला हूँ देखिए यह जो पूजा है आम तोर पर जो नहीं बच्चे का जनम होता है हमारे घर में नहीं बेबी का तो वो बच्चा पुल मिलाकर हमारे भारती शास्त्रों के अनुसार पांच नहीं होता है उन्में से एक नहीं होता है सतैसा बाकी होता है मूल नहीं तो सतैसा में अगर पड़ा तो आपको 27 दिन के बाद या 27 के अल्टरनेटिव जो होते हैं 27 अगर उस अनुसार आपको इस नचत्र को कटाना पड़ता है तो अगली बर जब आपके घर में जिस डेट में नचत्र का डेट पड़ेगा उस दिन आपको पुजा कर्माना होता हु पंडी जी क्या करेंगे बहुत सरे जो ग्रहों को अपना अनुसार मैंने पुजापाट का निसार जो की समागरी चाहें बोल लिख देंगे वो आपको लेकर आना मुझे से लगता है कि ये पंडी जी का अनुसार 15 तुर से 2 तीन जर चास्टर में सारा जो समागरी है पुज अगर आप चाहते हैं कि अच्छे तरह से करना तो मेरी तरह आप जा सकते हैं पानी करना होता है इसके बाद आपको अपनी घर है उसको पूरी तरह से पेंट करवाना होता है पेंट करवाईए पुछड़ा करवाईए जो भी करवाईए शुद्धी करन जरूरी है अगर आप अफॉर्ड नहीं कर सकते हैं अपना टाइम भी नहीं है आपके पास तो आपके जिस जगहां पर कुजा हो रहा है वहां पर आपको इच्छे तरह से साफ करवाई जिए ऐसा होने के बाद वहां पर आम तोरह पर अभी तो मैं रूम में करवा रहा हूं क्योंकि ऐसा इसलिए करवाया जा रहा है क्योंकि यह जो मंत्रों का जाप लगतार बहुत लंबा चल रहा था और साइड एक पंडी थक जा रहे थे दूसरा लग रहे थे इस तरह से हो रहा है इसके बहुत कुछ इसमें करवाया जाता है इसमें में जो कुछ होता है जो ननिहाल साइड होते हैं जो बच्चे के नानी घर होती है वहां से बहुत कुछ समान आया जाता है जिसते एक तेल आपको अलग से क्या करना है कि कुछ निखाई, फल, दूद ये सब लाया जाता है ताकि अच्छी तरह से ये पूजा पार्ट होता है अब इसके बाद एक बहुत बड़ा सवाल आ रहा है कि इस पूजा में ओकेजन में बाहर के लोगों को बुलाया या नहीं दोस्तों ये आप पर डिपन करता है कि आप बुलाना चाह रहे या नहीं इस वीडियो में जो इस जो हो रहा था इसे बाहर के लोगों को बुलाया गया था घर परिवार फैमिली वाले के साथ आस्परस को बिलाया अब दूसरा आपका सवाल होगा दोस्तों कि इस पूजा में लेकिन अगर आपको ज्यादा है अगर ऐसा इस स्थिती होती है कि नाइच बनाना ही है अदिया भर में बना इसे बहुत साइट की होगा जलहां पर आप बनवाइएगा और बाहर ही लोगों आशे स्किती है क्योंकि साधी पार्टियों में भी ऐसा होता है तो यह सब दोस्तों क्या आप तौन विच खिला सकते हैं इसके बाद देखें दोस्तों सब कुछ तो ही जाएगा ऐसे बाद जो कुछ करना है पढ़ीजियों करना है इसके बाद इस पूजा में होता क्या है जरसल मैं आपको ग्रीकली आपको बता दूए इसमें सबसे पहले सतिनारण का पार्ट होगा उसके बाद इसा किस तरह से किया जाता है उसके बारे मंत्रों का जाप है वह सब कुछ कराया जाएगा इसके बाद इसके बाद बच्चे का चेहरा आपको मालुम ही होगा कि ये पुजा जब तक कराया नहीं जाता है तब तक लड़के के पिता है बच्चे के पिता है वो बच्चे का चहरा नहीं देख सकते। तो इसी पूजा में होता क्या है उसने पूरा पातर को तेल से भढ़ देगा। और उसको बैठे वे इंसान पिता उनके सामें रखा जाएगा नीचे और बच्चे को पीठ पर गाएगा उस माध हम दो तेल यह से माध्यम से रोडर तेल में उसका चहरा को देखना है बच्चेका और जब यह उसका दिख जाएगा तो समझे pře एक पूरह को पूरह नहीं कराया है तो उससे अने अगर यह मांते हैं वास्ता nuclear गया है कि वक्त्gan की हमन के त्यारे की गई है और हवन कराना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि पंडीजी गवन वसारी ऐसा हवन होता कि अची और इसमें क्या होगा कि जो अच़ता उत्य जूर बैक्णा बच्छ को वह जो प्वित्र के हैं सुर्द्ध के आता है देख लिए इस बीडियो में आसा हो भी रहा है याण याण तो याण भी मधी इस बीडिए चीट्र्टश्य आप्से बाव व्हा याण देखी नहीं आप लग्रिया नहीं घ्योडनि नजने जोड़न इक तरिक्टी साथा जेता है अम्तंप्रम सेन महस्वाहा अर्यम्भमायस्वाहा अमुधायस्वाहा सन्च्राइश्वाहा अम्तंप्रいたल्यम्भम Baby बर्यम्भमम्भम अर्यम्भम अर्यम्रतियों अर्यम्भमर आठिट मोखित couleघे माखें समिर समिर बहुद एंक इा अधकर आख दें का इंप्नी कि अ DON'TUCKया है इंचते घरफिए व कि चांडे रद buna कि आखिए रेन आई तरह का न पूंग, तो जो खांड में दींदी च्छब जी सब्ते खक जाखो vagy recommend हुग हुग घर कर में मुदूग थे खके यदो counicin मामी के, मामी के, मामी कास. अम राहवे स्वाहा, अम केतवे स्वाहा, अम अशुनियाय नमा स्वाहा, अम भर्याय स्वाहा, अम कृत्तिकाय स्वाहा, अम रोहिंदा स्वाहा, अम रिक्षिराय स्वाहा, अम आध्दराय स्वाहा, अम पुनर्वसु स्वाहा, अम पुक्याय स्वाहा, अम अशलेखाय स्व governo में ऐस साहाँ ओम जास फाहाँ आलो सभाँ स्वाहा55 सिस्भाहः ज़िएव्वरbst ऑपने पूजा पूजा पार्ट खतम हो चुका है और देख सकते हैं मेरे हाथ में जो एक जोला था ये वही सामान है पूजा पार्ट का जिसे मैं नदी में विजजल करने जा रहा हूँ फाइनली दोस्तों मैं आचुका हूँ नदी के बीचो बीच और देख सकते हैं इस बार मैं इस तरफ चाया हूँ और अगली बार जो इससे पहले मैंने 27 कुवा का पानी रहने के लिए आया था भाईये के साथ और यही सबकुछ समापन है इसी विसर्जन के साथ ही यह पुजा पार्ट जो है सबकुछ कल्यान और समपन हो जाएगी चलिए देखते हैं आगे का और कुछ फाइनली दोस्तों अब मैं इसे विसर्जित करने जा रहा हूँ देखिए आप में किस तरह से करता हूँ इसा में बिक नमा जाएगा मौनों किस विसर्टा किसा को भाइब रही आप माएं जाएगा तरह स्वार आप हया हूँ किसा किसा कि स्थार आप जाएगा किसा जाएगा लिसर्टा उन्सेट रहा जाएगे प्रवाइब तो प्रवाइब तो बहुत ही मज़ा था दोस्तों इसमें तो इसी के साथ ये वीडियो समाप्त करता हूं असा करता हूं वीडियो आपका पसंद आएगी हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरुब की जेगा धन्यावाट